सबसक्राइब करें बुकें वर्ल्ड यूट्यूब चानल को और दबाएं घंटे को ताकी पाएं हमारी वीडियो सबसे पहले एशिया कप 2018 हमें आज बुदवार टीम इंडिया का मुकाबला पाकिस्तान से खेला जा रहा है पाकिस्तान की टीम टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करते हुए ज्यादा स्कोर नहीं खड़ा कर सकी और महज 162 रनों पर वेल आउट हो गई इस तरह टीम इंडिया को जीत के लिए निर्धारित 50 ओवरों में 166 रनों का लक्ष मिला है पाकिस्तान की बल्लेबाजी के दौरान हार्दिक पांडिया के मैदान में चोटिल होने की वजह से मैदान में फील्डिंग करने आये मनीश पांडे ने एक शांदार क्याच पकड़ा यह क्याच 25 वे ओवर में पाकिस्तान के बल्लेबाज सरफराज एहमद का था केदार जादव की गेंद को सर्फराज ने बाउंडरी पार कराने के लिए लोगाउन की ओर खेल दिया इसी दोरान वहां फील्डिंग कर रहे पांड़ी ने कैच लपक लिया मनीश पांड़े ने अपने दाएं ओर दोरते हुए यह कैच पकड़ा हाला की इसी दोरान पांड़े बाउंडरी पार पहुँच गए लेकिन तब तक उन्होंने गेंद को बाउंडरी के अंदर उचाल दिया इसके बाद वापस आकर पांड़े ने वह कैच पूरा किया बतादें कि सर्फराज एहमद ने भारत के खिलाफ 6 रन इससे पहले बल्ले बाजी के दोरान पाकिस्तान के दो विकेट सिर्फ तीन रनों के स्कोर पर ही गिर गए दो बार की चैंपियन पाकिस्तान ने दुबाई अंतराश ट्रे क्रिकेट स्टेडियम में टॉस जीत कर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया लेकिन तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार ने तीन रन के स्कोर पर ही इमाम उलहक दो और फखर जम्मान शुन्ये को आउट कर पाकिस्तान के फैसले को घलत साबित कर दिया